जब हम किसी को हर रोज़ सेलिब्रेट नहीं कर रहे होते तो एक तरीके से एक तरीके से एक दिखावे की तरह हो जाता है कि एक दिन उसके लिए निर्धारित कर दिया जाए और वहाँ सेलिब्रेशन हो। जब मोदी आए उन्होंने विश्व गुरु की बात की, लेकिन अगर हम लगातार देखें जो हालात हैं उसमें कोई सुधार नहीं है, बल्कि आप देखेंगे कि number of teachers working on contract basis has only increased. Permanent नौकरियाँ नहीं लगी हैं, लगभग 10 लाख नौकरियाँ खाली पड़ी हैं स्कूलों में। और ख़ुद सरकारी डाटा जो फ़िलहाल जुलाई में पार्लियामेंट में पेश हुआ, जिस पे भी मैं बात रखूँगी, उसके अनुसार भी 6000 सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ की पोस्ट खाली हैं। अभी इसमें एक दिक्कत यह है कि वहाँ पे दिल्ली यूनिवर्सिटी में आंकड़ा दिखाया गया कि 58 पोस्ट जो हैं एडहॉक काम कर रहे हैं, जबकि आपको मालूम है कि दिल्ली विश्वविद्यालय जो है सिर्फ अपने पोस्ट ग्रेजुएट डिपार्टमेंट्स के लिए नहीं जाना जाता, बल्कि अंडर ग्रेजुएट कॉलेजेस के लिए जाना जाता है, जहाँ पे खुद दिल्ली विश्वविद्यालय का जो अभी फरवरी 2021 में इलेक्शन हुआ, उसका आंकड़ा है कि 4000 से अधिक टीचर्स एडहॉक और टेम्परेरी बेसिस पे काम करें, जिसमें एडहॉक की ही संख्या ज़्यादा है। सिर्फ 2010 तक सिलेक्शन कमिटीज़ लगातार बैठती थी, तो टेम्परेरी का नंबर 20-25 के बीच में है, बाकी सब एडहॉक टीचर्स हैं जो चार-चार महीने में जिनका रिन्यूअल होता है। तो एक तो ये कि पार्लियामेंट में गलत आंकड़ों को पेश करना, उसी से समझ आ जाता है कि सरकार क्या क्या दिश, एक दिशा जो है वो किस ओर जा रहा है। और अगर हम ये देखें कि एनईपी जो है, तीन चीज़ें हुई हैं इस पेंडेमिक में, फार्म लॉज और retrograde changes in labour laws और एनईपी, और ये तीनों चीज़ें कुल मिलाकर एक एक घर को छूने वाली हैं। इसमें जो भी नेगेटिव चीज़ें आई हैं वो एक एक घर को छुएगी। और बजाय ये कि स्कूल और कॉलेजेस में जो समस्याएं थी पेंडेमिक के समय, ऑनलाइन शिक्षा हुई, आ, कितने बच्चों को शिक्षा मिल पाई, उनके पास कोई सुविधा थी कि नहीं थी, क्या सरकार ने उसमें इनपुट डाला, क्या ऐसा हुआ कि जो क्रोनी कैपिटल्स हैं उन्होंने ही सोशल उसके नाम पे कि हम एक सोशल सोसाइटी को कंट्रीब्यूट करें, क्या उन्होंने आ, कहीं किसी गांव को, किसी सब अर्बन एरिया को अडॉप्ट करके लैपटॉप्स या नेटबुक्स या एंड्रॉयड फ़ोन ही बांटे हों। तो ये सोचने की बात है, ऐसा कुछ नहीं हुआ। लोगों को अपनी गाय बेच के अपने बच्चे की पढ़ाई करवानी पड़ी। तब सरकार बजाय इन चीज़ों को, इमीडिएट चीज़ों को देखे, उसने पार्लियामेंट को दरकिनार करते हुए एनईपी को पास किया। और एनईपी जो हायर एजुकेशन के लिए आया है, मैं उसमें कहना चाहती हूँ, ये जो एबीसी रेगुलेशन यूजीसी ने अभी पारित किया है 28 जुलाई को, जिसको मोदी जी ने देश को एक तोहफे की तरह 29 जुलाई को कहा कि एनईपी का ये आपको तोहफा है, या स्वयं रेगुलेशन जो मार्च 2021 में आया, उसके तहत जो रेगुलर पढ़ाई लिखाई है, जो रेगुलर स्कूल रेगुलर कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज़ हैं, उनका भी फॉर्म जो है वो डिस्टेंस लर्निंग मोड को एक तरीके से बीच में इनकॉर्पोरेट कर दिया। अब मैं यहाँ ये बताना चाहती हूँ कि तमाम सेक्शंस ऑफ सोसाइटी, दलित, बहुजन, महिलाएं, middle class, lower middle class aspire कर रहा है स्कूल कॉलेज जाने के लिए, और आ, आ, बहुत कम ही, मतलब ऐसा नहीं है कि लोग खुशी से ओपन क्लासेस की ओर जाते हैं। हाँ, जिनको मजबूरी होती है, जो पढ़ने के साथ साथ जॉब करना चाहते हैं, उनके लिए ठीक है, लेकिन बहुत सारे स्टूडेंट कॉलेज पहुंचना चाहते हैं। वो इसलिए भी क्योंकि पूरे विश्व में ये एक्सपीरियंस है कि जो लोग स्कूल या कॉलेज पहुंच के अपनी डिग्रीज़ को हासिल करते हैं, स्कूल और कॉलेज में पढ़ाई लिखाई जितना क्लासरूम के अंदर होती है बाहर भी होती है, और एक स्टूडेंट को एक मौका मिलता है अपनी प्रतिभाओं को आ, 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 बढ़ाने का, विकास करने का, और वो आ, अपने साथ पढ़ने वाले स्टूडेंट से भी बहुत कुछ सीखता है। और ये जो अपॉर्चुनिटी है वो चाहे ओपन डिस्टेंस लर्निंग के जो स्कूल्स हैं या कॉलेजेस यूनिवर्सिटीज़ हैं उसमें नहीं है। तो जब जॉब्स की बात आती है, हम देखेंगे कि जो हायर वाइट कॉलर जॉब्स हैं वो रेगुलर स्ट्रीम के स्टूडेंट्स को जाते हैं। तो जब आज डिमांड बढ़ रहा है तो सरकार अपने रेगुलर स्ट्रीम को ही ख़त्म कर देना चाहती है। इग्नू जो एक ओपन यूनिवर्सिटी है, वहाँ पे 44 लाख स्टूडेंट्स को वो डिग्री दे रहे हैं, आ, आ, उनके स्टूडेंट्स एनरोल्ड हैं, लेकिन हम देखते हैं कि वहाँ पे सिर्फ जो फैकल्टी नंबर है वो 250-300 है। तो आप देखो कि क्या स्टूडेंट टीचर रेशो है, ताकि हम स्टूडेंट टीचर रेशो की बात ना करें, ताकि हम इंफ्रास्ट्रक्चर की बात ना करें, सरकार इस तरीके के मॉडल लेकर आ रही है ताकि उसका इनपुट जो है वो कम हो जाए और जो डिग्रीज़ हैं वो पेपर डिग्रीज़ हो जाएंगी। तो आ, मुझे लगता है कि एक दिन सेलिब्रेट कर लेने से आ, लोगों की ज़िंदगियों पे कोई इम्पैक्ट नहीं है, और सरकार अगर सचमुच विश्व गुरु बनना चाहती है, अगर सरकार सचमुच टीचर्स को सेलिब्रेट करना चाहती है, तो रिफॉर्म्स जो हैं पुख्ता होने होंगे। देखिए, जो अभी इस समय आ, हमारे साथ हुआ, हम ऑनलाइन टीचिंग किए, उसमें भी हम देख रहे हैं कि जो हमारी गर्ल्स स्टूडेंट्स हैं, जो महिला स्टूडेंट्स हैं, उनकी ओर से जिस तरीके की परेशानी वो शेयर करती हैं कि फैमिलीज़ में उनको पढ़ाई का कोई ख़ास टाइम नहीं मिलता। वो जब यहाँ आकर बैठ अपने घरों से दूर पढ़ते हैं तो वो ज़्यादा कंसंट्रेट करके पढ़ पाते हैं। जब वो घर वापस जाते हैं तो वही जो पेट्रियार्कल सिस्टम है, जो घर का सेटअप है, वो उनको फिर पढ़ने की इजाज़त नहीं देता।
और उनके पास ये स्पेस नहीं रहता। दूसरा, बहुत सारी गर्ल स्टूडेंट्स ने हमसे शेयर किया कि उनके पेरेंट्स कह रहे हैं कि शादी हो जाए, जबकि मैं समझती हूँ कि अगर वो दिल्ली जैसे शहर में रह रहे होते और पढ़ रहे होते तो वो ज़रूर अपनी नेक्स्ट डिग्री की बात कर रहे होते। तो एक पीयर जो अपने आसपास के स्टूडेंट्स हैं उनका भी एक सपोर्ट मिल जाता है नई चीज़ों को सोचने का, करने का, एक हिम्मत आ जाती है आ, ये हक रखने का कि हम आगे पढ़ना चाहते हैं। और वो मैं देख रही हूँ कि लगातार कम हुआ है जब ऑनलाइन शिक्षा हो गई। और आपको घर का एनवायरनमेंट क्या है कि क्लासरूम जो है एक इक्वल स्पेस हम जनरेट करने की कोशिश करते हैं। ऐसा नहीं है कि यूनिवर्सिटीज़ या कॉलेजेस में या स्कूलों में डिस्क्रिमिनेशन नहीं होता, आ, लेकिन बहुत सारे टीचर्स की यह प्रयास रहता है कि क्लासरूम एक इक्वल स्पेस बने और उसमें सबको एक भागीदारी का मौका मिले। आ, आज के दिन में जब आ, बच्चे अपने घरों में हैं तो परिवार का एनवायरनमेंट जो है वो शिक्षा पे हावी हो गया। शिक्षा का एक और तरीका ये है कि कंडीशनिंग को तोड़ना और नई चीज़ों का आ, आ, समझ समझना, नई चीज़ों की ओर बढ़ना, और वो हम देख रहे हैं कि वो बिल्कुल घट गया है जब घर परिवार का माहौल में पढ़ाई हो रहा है। और हम देख रहे हैं कि न्यू एजुकेशन पॉलिसी में ये जो पूरा का पूरा फोकस ऑनलाइन टीचिंग पे है कि लोग रेगुलर स्ट्रीम में आकर भी अपने लगभग सत्तर प्रतिशत चीज़ों को ऑनलाइन तौर पे कर पाएंगे, जहाँ पे वो एक तरीके से दिखाएगा कि शिक्षा सस्ती हो रही है, एक्चुअली में वो एक पेपर डिग्रीज़ को जन्म देगा। और उसमें सबसे ज़्यादा ये जो आ, आ रहा है multiple entry and exit point, हमें मालूम है कि हमारी जो सोसाइटी है, देखिए कोई भी आ, जो दस्तावेज़ आता है, पॉलिसी डॉक्यूमेंट है, उसको हम सोसाइटी और उसके स्ट्रक्चर से अलग नहीं देख सकते और हमें ये देखना पड़ेगा कि वो यहाँ पे किस तरीके से उसका एक असर होगा। और हम समझते हैं कि महिलाओं पे ये ख़ास तौर के दबाव होगा कि अच्छा आपने सेकेंड ईयर कर लिया, अब आपको डिप्लोमा मिल रहा है, अब आप घर बैठ जाइए, पर उस डिप्लोमा का क्या मीनिंग है? और अगर हम देखें कि कोर्स स्ट्रक्चर क्या है और डिप्लोमा का क्या मीनिंग है, तो उसको फिर बारहवीं के ही आधार पे नौकरी मिल पाएगी। तो एक तरीके से जो इतनी मुश्किल से महिलाओं को मेन स्ट्रीम से हमने जोड़ा है और जिसमें वो एस्पायर कर रहे हैं आगे बढ़ने के लिए, ये एक बहुत बड़े सेटबैक की तरफ जा रहा है। इसी तरीके से जब हम स्कूल्स की ओर देखें तो ये जो न्यू एजुकेशन पॉलिसी कंसोलिडेशन के नाम पे कह रही है कि हम स्कूलों को बड़ा करेंगे, छोटे स्कूल बंद हों और स्कूल जो हैं बड़े बने, तो इसका मतलब आप स्कूलों को भी घरों से दूर ले जा रहे हैं, जिसका मतलब फिर यही है कि आ, महिलाओं का बहुत ज़्यादा क्षति होने वाला है उनकी पढ़ाई लिखाई। आ, मैं एक स्कूल टीचर्स के प्रोग्राम में गई थी जिन्होंने कहा कि आठवीं के बाद लड़कियों का बहुत बड़ा ड्रॉप आउट होता है। एक ही वॉशरूम है, वो भी ताले में बंद होता है, टीचर वो भी किस तरीके की कंडीशन में है कुछ पता नहीं, लेकिन महिलाएं फिर आ, बहुत तेज़ी से घर वाले उनको निकाल लेते हैं क्योंकि आ, ये कि लड़की को दूर तक भेजना है, वो परिवारों को आ, आ, वो उसके लिए तैयार नहीं होते।
देखिए ये तो डब्ल्यूटीओ में जब 2005 में हमने सर्विस सेक्टर में आ, सर्विस आ, आ, उसमें डाल दिया एजुकेशन को तो मुझे लग रहा है ये दब दबाव जो है डब्ल्यूटीओ का ही आ रहा है कि पूरे वर्ल्ड में एक स्ट्रक्चर हो। अब यूरोप में बेहतरीन यूनिवर्सिटीज़ और कॉलेजेस ने अपने थ्री ईयर प्रोग्राम्स को कायम रखा है। ये अनफॉर्चुनेट बात है कि बजाय अपने देश की कंडीशंस को देखा जाए आ, जो सरकार है आ, वो करने को तैयार है जो उसके ऊपर अगर दबाव है। और आ, आ, कितने स्टूडेंट बाहर के मुल्क जाते हैं यहाँ से पढ़ने के लिए जिनके लिए चार साल की डिग्री आप समझ सकते हैं कि इम्पोर्टेंट हो वो पॉइंट फाइव परसेंट या पॉइंट इससे भी कम प्रतिशत। लेकिन जब चार साल का एक हायरार्की का मॉडल होगा जिसमें से फ़र्स्ट ईयर का स्टूडेंट निकल सकता है सेकेंड ईयर में डिप्लोमा मिल सकता है फ़र्स्ट ईयर में सर्टिफिकेट फिर डिप्लोमा फिर एक थ्री ईयर डिग्री जो भी चार साल कंप्लीट नहीं करेगा उसको मार्केट ड्रॉप आउट की तरह ही देखेगा। तो एक बड़ी पब्लिक के लिए आप देखेंगे कि आप एक ज़बरदस्ती चौथे साल का खर्चा एजुकेशन पे एजुकेशन की ओर डाल रहे हैं जबकि आज सरकार एम्प्लॉयमेंट नहीं जनरेट कर पाई है इसके आंकड़े आप सबके सामने हैं। न आगे जाकर आ, उसमें कोई सुधार होने की बात है और जिस तरीके का डाइल्यूशन है उसमें एम्प्लॉयबिलिटी पे भी सवाल है। देखिए जो मैंने कहा कि चार साल का अगर एक ही व्यवस्था में से तीन डिग्री और निकल रही हैं तो उन बाकी तीन डिग्रीज़ को हमेशा ड्रॉप आउट की तरह देखा जाएगा। और अगर ड्रॉप आउट की तरह देखेगी मार्केट तो उसको बारहवीं के आधार पर ही नौकरी देने लगेगी। आ, इसको सर्टिफिकेट और डिप्लोमा जो पहले और दूसरे साल का है उसको पेपर डिग्री से ज़्यादा नहीं देखा जा सकता। ठीक है स्टूडेंट के पास एक डिग्री होगी जिस पे सर्टिफिकेट या डिप्लोमा लिखा जाएगा पर उसका मार्केट वैल्यू क्या होगा? लेकिन इससे क्या होता है कि एक फॉल्स होप की तरह आप यूथ का जो है टाइम वेस्ट करना शुरू करते हैं क्योंकि बहुत सारे लोगों को बहुत दिनों बाद समझ आएगा कि इस डिग्री का कोई फ़ायदा नहीं। और ये सबसे ज़्यादा किसको जैसे ठेस पहुंचाएगा जैसे मैंने बताया महिलाओं को। आज जब इतने लॉकडाउन के बाद पेंडेमिक के बाद तमाम रोज़गार ख़त्म हो गए हैं एम्प्लॉयमेंट नहीं बचा है बहुत सारी फैमिलीज़ में तो हम देखेंगे कि धीरे धीरे महिलाओं की एजुकेशन पे उसका बहुत अच्छा खासा असर पड़ेगा स्पेशली अगर सरकार स्कॉलरशिप्स नहीं लाती स्पेशली फॉर विमेन। और आ, आ, तब माँ बाप का एक दबाव होने लगेगा कि डिप्लोमा ले लो बस बस डिप्लोमा ले लो चाहे स्टूडेंट जो है बेहतर पढ़ सकता हो आगे तक। तो इसीलिए टीचर्स का मानना यह है कि ये एक बिल्कुल बेकार पेपर डिग्री है। दूसरी बात यह है कि अगर आप ये कहते हैं कि हम डिप्लोमा इन टूरिज़्म शुरू करना चाहते हैं, diploma in certain aspect of technical चीज़ों में डिप्लोमा होता है, अब डिप्लोमा इन हिस्ट्री का क्या मीनिंग है?
या डिप्लोमा इन मैथ्स का क्या मीनिंग है, ये बच्चा, ये स्टूडेंट कहाँ पे एम्प्लॉयबल होगा। तो ये चीज़ों को ना सोचा जाए आ, तो मुझे लगता है कि एक बहुत बड़े जनरेशन, बहुत सारी जनरेशन ऑफ स्टूडेंट्स का हम टाइम वेस्ट कर रहे होंगे। तो इसमें फ़ायदा नहीं है, फ़ायदा नहीं है। आ, और जहाँ तक क्रेडिट एसिमिलेट करने की बात है, एक जगह से दूसरी जगह जाने की बात है, वो अभी भी हो सकता है, लेकिन अगर दिल्ली विश्वविद्यालय में इससे ऊपर सीट ही नहीं है तो हम नए स्टूडेंट को नहीं ले सकते। अब ये प्रॉब्लम है कि जो ए बी सी स्वयं और के तहत जो स्टूडेंट ए बी सी के तहत यूनिवर्सिटी आएगा उसका नंबर सुपर न्यूमरी होगा, यानी कि उसको पढ़ाने के लिए कोई नया इंफ्रास्ट्रक्चर या नया टीचर हायर नहीं होगा। तो देखा जाए तो आप यूनिवर्सिटीज़ को लादने वाले हैं और नंबर से बगैर खर्चा किए, तो ये बहुत बड़ा डाइल्यूशन होने वाला है। एक और चीज़ हमने देखा कि ये जो ऑनलाइन शिक्षा हुई उसमें जो सबसे ज़्यादा क्षति हुई वो एग्जामिनेशन सिस्टम की है, अनप्रॉक्टर्ड एग्जामिनेशन। और एक बड़ा जनरेशन ऑफ स्टूडेंट्स है, चाहे स्कूल स्टूडेंट से लेकर हायर एजुकेशन, जिनको ये आदत हो गई कि बगैर पढ़े लिखे या कोचिंग सेंटर्स का भी इसमें रोल होना शुरू हुआ कि वो आंसर्स लिख देंगे या कोचेज़ आंसर लिख रहे हैं। तो ऑनलाइन शिक्षा का एक आ, लोगों के मन में, दिमाग में रह जाएगा कि अगर नंबर सुधारने तो ऑनलाइन में जाएं, पर नंबर सुधार के एक डिग्री हासिल करने में और उस डिग्री से कामयाबी पाने में बहुत बड़ा अंतर है। आ, ये हमें समझना होगा। आ, ये बात बिल्कुल परेशान करती है क्योंकि एक यूनिवर्सिटी आ, किसी भी टीचर को सबसे बड़ा जो ओहदा दे सकता है वो वाइस चांसलर का है, और हमारी ये वो लीडरशिप दें एकेडमिक और एडमिनिस्ट्रेटिव, ये उनसे हमारा एक एक्सपेक्टेशन है। और आज हम देख रहे हैं कि ये हमारा एक्सपेक्टेशन टूट गया है। और आ, बहुत समय से ये जो पॉलिटिकल अपॉइंटमेंट्स हैं उसमें जिस तरीके का आप समझ सकते हैं कि कौन लोग अप्लाई कर रहे हैं और किन लोगों को मिल रहा है, ये एकदम पॉलिटिकल अपॉइंटमेंट की तरह रिड्यूस हो गया है। और यूनिवर्सिटी के स्ट्रक्चर और वाइस चांसलर को इस्तेमाल करके ही यूनिवर्सिटीज़ की ऑटोनॉमी को आज ख़त्म किया जा रहा है और वाइस चांसलर्स इसके ख़िलाफ़ नहीं बोल पा रहे हैं। तो इसमें एक तरीके से उनका बौनापन ही मैं समझती हूँ कि है, क्योंकि हम सुनते हैं कहानियाँ जहाँ उपेंद्र बख्शी ने आ, सरकार को लिख कर दिया कि ये इस तरीके का जो है रिफॉर्म हमारे लिए एक्सेप्टेबल नहीं है। आज हमारे पास ऐसे वाइस चांसलर नहीं हैं जिनका ऐसा कद हो कि सरकारों को लिख दें कि ये हमें एक्सेप्टेबल नहीं है। तो ये बहुत ही दुख की बात है, पर ये पॉलिटिकल अपॉइंटमेंट एक तरीके से सरकार उनको सीईओ की तरह भेज रही है, एग्जीक्यूटिव की तरह भेज रही है, आदेश ऊपर से आ रहा है। आप देखिए कि यूजीसी का पिछले कुछ समय में क्या हाल है कि वो पोस्टर बना के यूनिवर्सिटीज़ को भेज दे रहा है, चाहे वो वैक्सीनेशन के ऊपर हो कि हम मोदी जी को thank you कह रहे हैं फॉर वैक्सीनेशन, वो वाला पोस्टर हो, चाहे अभी आज़ादी का अमृत, मतलब आज तक मैंने अमृत सुना था, ये अमृत वर्ड ही मुझे अजीब सा लगा और फिर मुझे लगा हर यूनिवर्सिटी में सेम पोस्टर चल रहा है। तो ये बहुत अफसोस की बात है कि जिस तरीके से यूजीसी के स्ट्रक्चर को हर हर लेवल ऑफ इंस्टीट्यूशंस की ऑटोनॉमी आज ख़त्म है और कैसे लोग जो अपनी स्वायत्त उस इंस्टीट्यूशन की स्वायत्तता बचाने के लिए और अपने एक तरीके से ऑनर बचाने के लिए भी सरकार के ख़िलाफ़ कुछ बोलने को तैयार नहीं। ये बहुत अजीब मेरे लिए परेशानी की बात है। आ, सबसे इम्पॉर्टेंट बात मैं ये कहना चाहती हूँ कि सरकार जब पार्लियामेंट को दरकिनार करके किसी भी रिफॉर्म की ओर बढ़ती है और उसी सेक्टर से आने वाली आवाज़ों को सुन नहीं रही, तो इसका मतलब ये है कि सरकार को अपनी ही नीति के ऊपर कोई कॉन्फिडेंस नहीं है। इसी बात से हमें समझ जाना चाहिए कि नीति में प्रॉब्लम है। दूसरी बात यह है कि एजुकेशन जो है वो एक एक घर को छूने वाली है। चार साल का मतलब ये है आ, कि चौथे साल के लिए एक्स्ट्रा रुपया माँ बाप को खर्च करना पड़ेगा। और आ, आ, अगर जो आगे मॉडल में है वो ये है कि एक एक यूनिट जो है बोर्ड ऑफ गवर्नर्स के अंतर्गत होगा और वो फ़ीस को तय करेंगे। तो आज जो फ़ीस स्ट्रक्चर आपको पब्लिक यूनिवर्सिटीज़ में नज़र आ रहा है वो स्ट्रक्चर बहुत दिनों तक रहेगा नहीं। सरकार ये कह रही है कि आप अपना खर्चा खुद निकालें। और देखिए ऐसा है कि ये हमारा सबका पेंडेमिक में एक्सपीरियंस है कि जिस प्राइवेट स्कूलों में माँ बाप ने फ़ीस नहीं दिया और फ़ीस से ही टीचर्स की सैलरी आती थी, वहाँ टीचर्स को भी सैलरी नहीं मिला है या आधी सैलरी मिली है या वन थर्ड सैलरी मिला है। तब अगर एजुकेशन का ये होगा तो कौन लोग टीचर बनेंगे और कौन लोग आपके स्टूडेंट बच्चों को पढ़ाएंगे? आ, ये बहुत एक बड़ी समझने की चीज़ है। और एजुकेशन एक ऐसी जगह है जहाँ पर आ, जो टीचर्स का वर्किंग का माहौल है, जो एनवायरनमेंट है, वही स्टूडेंट का लर्निंग का एनवायरनमेंट बनता है। तो अगली जनरेशन को हम किसी नई चीज़ की ओर प्रेरित कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे, आ, ये बड़े सवाल हैं। तो जो रिफॉर्म हमें चाहिए, असल रिफॉर्म इतने मुश्किल हैं कि सरकारें नंबर बांट के माँ बाप को चुप करवा देते हैं, स्टूडेंट्स को चुप करवा देते हैं। और इस समय ख़तरा यह है कि नंबर मिल भी जाएंगे तो आपकी एम्प्लॉयमेंट नहीं बनेगा, लेकिन आपका खर्चा एजुकेशन की ओर बढ़ने वाला है। आ, ये सवाल एक एक घर को परेशान करना चाहिए और इसलिए हम चाहते हैं कि स्टूडेंट, टीचर्स और पेरेंट्स मिलकर एनईपी के ख़िलाफ़ आंदोलन करें।